हेलो वीवर्स शेरिंग इस फन चानल में आपका बहुत-बहुत स्वागत है आज हम बात करने जाएंगे कुछ ऐसे सिम्टम्स के बारे में जो एक प्रेगनेंट वुमिन देखकर ये गैस कर सकती है कि उसके कोप में एक बेटा है या बेटी है मैंने भी अपने प्रेगनेंसी के दौरान ये सब बहुत सारे सिम्टम्स चेक किये थे और बहुत कुछ सही है और बहुत कुछ नहीं होता है यह ज़स्फर पराण है ऐसा कुछ होता नहीं है यह एक जग्सांक बता देता है गल्स तो दोनों उनके लिए उतना ही बराबर होता है, जाहे वो लड़का हो, जाहे वो लड़की हो, बट इस्टिल वो जानने का बहुत कोशिश, मैंने बहुत कोशिश किया था, अच्छिली मैं कुछ-कुछ सिंप्टम्स हमीशा देखती रहती थी, क्या symptoms हैं, मेरे कि symptoms किसे match करते हैं, लड़का होना है या लड़की होनी है और बहुत पूरा calculate जब मैं की थी तो actually जो आया था हो सही हुआ था मेरे case में बहुत सारे symptoms ऐसे थे जो लड़की के थे और मेरी baby girl भी हुई थी तो जलिए हम शुरू करते हैं, जिसमें की पहला symptom है morning sickness तो morning sickness मेरे time generally कहा जाता है कि morning sickness अगर है आपको तो आप carry कर रहे हैं baby girl लेकिन मेरे case में ऐसा नहीं हुआ था, मुझे नहीं लगा कि मुझे morning sickness या nausea बहुत रहता था कुछ दिन के लिए कह सकते हैं initial कुछ days में मुझे vomiting होती थी जब मतलब मैं अगर कुछ खा करके travel कर रही हूँ तो उस case में मुझे vomiting हो जाती थी लेकिन ऐसे within for 9 month में जो 9 month की pregnancy थी उस बीच में मुझे बहुत जादा vomiting नहीं हुई हो अगर मैं count करूं fingers पे तो मुझे लगता है तीन या चार बार शायद मुझे vomiting हुआ होगा उससे जादा vomiting मुझे नहीं हुई थी पर दूसरा symptom है heart rate कहते हैं कि अगर baby जो है आपका baby जब आप scan करवाते हैं तो आपको उसमें baby की heart rate पता चलती है कि baby का heart rate कितना है तो कहते हैं कि baby का heart rate अगर 140 या 140 से कम होता है तो वो baby boy होता है और मेरे case में ये सही हुआ था क्योंकि मेरी baby की heart rate हमेशा 150 से अबव रहती थी और मुझे baby girl हुई थी फिर तीसरा symptom है skin आपकी जो skin होती है ना face के skin वो dark हो जाएगी या फिर dull हो जाएगी तो वो symbol है कि आपको baby आप जो carry कर रहे हैं वो baby girl है क्योंकि baby boy के case में कहते हैं कि face पे बहुत glow आ जाता है बहुत खिली खिली दिखती है mother जो भी होती है और जब baby girl होती है तो वो mother से सारा beauty ले लेती है जिसके चलते ममा का face होता है वो थोड़ा dull हो जाता है उसके बाद next symptom है hair fall hair fall या फिर आपके hair का condition है वो अगर खराब हो रहा है मतलब या rough हो गया है या फिर आपका hair fall बहुत हो रहा है आपके बाल जादा बढ़ नहीं रहे है तो उस case में भी कहते हैं क्या baby girl क्यारी कर रहे है क्योंकि वही same चीज की baby girl जो होती है वो mama की beauties को चुरा लेती है फिर मेरे case में ये दोनों हुआ था मेरे face भी बहुत डल हो गया थे और मेरे hair fall नहीं हुए थे बट मेरे hair डल हो गया थे उतने अच्छे नहीं थे rough जैसे थे मेरे hair फिर उसके बाद आता है spicy food craving Ah, Craving मतलब की मामा को क्या खाने का महीं हो रहा है बहुत spicy या खटा खाने को साथा है या मैं बहुत स्वीट खाई थी अच्छी मैं डबबे डबबे का मतलब गुलाब जामुन का डबबा रखी रहती थी मैं क्योंकि मुझे जद क्रेविंग मतलब होता है तो आपको लगता है कि बस अब जल्दी से हमको दे दो ऐसा होता है तो मैं उस वक्त में मीठा बहुत खाई फिर उसके बाद है टमी पोजिशन आप जो बेबी कारी करते हैं यह जेनरली मुझे लगता है कि यह आपको एट मन्त में पता चलता है एक्जाक्ली कि आपका जो बेबी टमी है वो नीचे की तरफ है या ऊपर की तरफ है मेरे केस में यह पॉइंट भी सही हुआ था क्योंक कि मुझें पॉइंट भी बताया था कि वो उसका जो है पोड़ी करती मतलब उसके बेबी बेबी बादी कैया है एक्रिक टरफ है को बेबी बद सब्सक्राइब लुएंग भी बादा है तो आप हो सकता है girl carry कर रहे होंगे और अगर आप normal है happy है तो आप boy carry कर रहे हैं लेकिन ये मेरे case में नहीं हुआ था मुझे नहीं लगा कि मैं बहुत चिरचिरी हो गई थी या बहुत गुसा होती थी मुझे normally मैं खुश थी बहुत खुश थी तो उसमें मैं ये नहीं कहूँगी कि मूड स्विंग्स मुझे हुए थे मेरी बेवी गरल के टाइम में फिर उसके बाद कहते हैं कि जो आप यूरीन का कलर जो है न अगर आपके यूरीन का कलर थोड़ा डाक हो जाता है तो आप शायद बेवी बॉई कैरी कर रहे है मेरी केस में ये था मेरी यूरीन का कलर में कोई चेंजर नहीं आया था वो बिल्कुल नॉर्मल था मुझे लगता है कि ये पॉइंट पता नी वालिड है या नहीं मैट भी आप अगर पानी सही से पीए तो आपके यूरीन का कलर नॉर्मल रहेंगा अगर आप पानी में कम करें पानी कम पीए तो शायद आपका यूरीन का कलर डाक हो जाएगा मुझे साइन्टिफिक ऐसा लगता है लेकिन आम नॉट शूर अबाट इट मेबी जो बेबी बॉय कैरी कर रही हो वो जादा अच्छे से इस बार में आपको बता पाएंगी मेरे केस में ऐसा नहीं हुआ था मेरे यूरीन में कलर में कोई चेंज़ नहीं आए थे बहुत नॉर्मल था वो जैसे हमेशा रहता है वैसे ही था कोई डाकनेस या लाइटनेस मुझे फील नहीं हुए थे फिर उसके बाद है next breast size में changes आते हैं अचली जब हम pregnant होते हैं तो उस time हमारा breast होता है वो lactation के लिए तयार होने लगता है क्योंकि उसमें milk का production शुरू करना होता है तो काफी सारे changes आते हैं even उसके size जो हैं बड़े और छोटे होते हैं बड़े होते हैं अचली छोटे नहीं होते हैं बड़े होते हैं और फिर उसके बाद तो आप notice करोगे कि आपका कोई एक breast थोड़ा बड़ा है या थोड़ा छोटा है comparatively अगर आपका right side का breast जो है वो ज़्यादा बड़ा है left वाले के comparison में तो कहते हैं कि baby girl होता है मेरे case में ऐसा नहीं हुआ था मुझे लगा था कि मेरा right का side जैसे की थोड़ा जादा मुझे लगता था लेकिन मेरी baby girl ही होई थी फिर उसके बाद है cold feet अगर आपके पैर जो है आपके तलवे पैर का तलवा जो है अगर वो ठंडा रहता है मुझे थंडा रहता है वो चूने पे तो उसकेस में भी कहते हैं कि baby boy आप कारी कर रहे हो मेरे केस में ऐसा नहीं था मेरा पैर एकदम नॉर्मल रहता था मतलब नॉर्मल टेंपरेचर पे ही रहता था वैसा कुछ मुझे फील नहीं होता था कि वह ठंडा है मुझे बहुत गर्मी लगता था जब मैं baby girl अपनी कर रही थी तो उस वक्त मुझे बहुत गर्मी लगता था मतलब मैं mostly आप मेरे वीडियो में देखोगे कि मैं half sleeves पहनी भी रहती थी क्योंकि मुझे गर्मी बहुत जादा लगती थी जब मैं girl कर रही थी तो तो इसमें भी करेंगी कि शायद यह point valid होगा जो baby boy कर करनी होगी वो आपको अच्छे से इस बार में बता पाएंगी मेरे केस में मेरा feet cold नहीं होता था फिर उसके बात weight gain जब आप baby girl कर नहीं चरते हो आपके पूरे बॉडी में weight gain होता है और जब आप baby boy करते हो तो आपका जो बंप बंप जब जो है उसमें ही क획ल राता है पूरे ब्रेस्ट प्रेस्ट नहीं अगेश यह पोउंत भी यहाथि हास मेरी केस में हुआ था मेरे पूरे ब्रेस्ट पर में आपके पूरे बॉडी में, आपके ब्रेस्ट पे, नेक वगेरा, फेस पे, सब जगे पे आपको फुलन फुलन जैसा लगेगा जब आप बेबी गर्ल करते हो तो ये भी आप देख सकते हो बहुत एजली मेरे वीडियो में आवालिबल है आप देख सकते हो कि मैं कितना स्वेल किती होसे जब मैं बेबी गर्ल कर रही थी तो फिर उसके पाद नेक्स जो आते हैं लीन्या नीग्रा एक अचली लाइन होता है जो हमारे नेवल होते है मतलब नाभी जो होता है वो नाभी को क्रॉस करके एक लाइन बनता है हमारे प्रेगनेंसी के दौरा जैसे जैसे हमारा पेट बढ़ता है वैसे वैसे वो लाइन और क्लियर हो जाता है मेरे केस में भी था मुझे ये लाइन दिखे थी और मेरी जो है ना थोड़ी सी मतलब नाभी के पास में थोड़ी जर्क होके फिर सीधी गई थी नीचे से ही शुरू हुई थी थोड़ी जर्क फिर उपर गई बस अगर कहेंगे कि थोड़ा सा टर्न जो था ना वो मेरे नेवल के पास मेही था कहते हैं कि अगर वो स्ट्रेट हो एकदम सीधा हो नीचे से ऊपर तक तो उस केस में आप बेबी बॉय कैरी करते हो अगर वो टूटता है या फिर तेड़ा मेढा रहता है तो फिर वो आप बेबी गर्ल कैरी करते हो तो मेरे केस में भी यह सही है मैं बेबी गर्ल कैरी कर रही थी और मेरा लाइन एकदम सीधा नीथा वो नेवल के पास थोड़ा सा मुड़ा हुआ था फिर उसके बाद है headache अगर आपको headache होती है pregnancy के दौरान तो कहते हैं कि आप baby girl carry कर रहे हो लेकिन मेरे case में ऐसा नहीं था मुझे headache नहीं होती थी मैं अराम से सोती थी मुझे कोई problem नहीं होती थी मैं सारा काम माम भी आराम से कर लेती थी वैसा मुझे जादा headache नहीं होती थी मुझे अगर मेरे case में कहा जाए तो फिर उसके बाद आता है hubby weight gain ये मुझे actually सबसे मतलब miracle जैसा point लगता है कि suddenly actually मैं मेरी जब मैं जब baby girl को अपनी carry कर रही थी तो उसके actually मैं मेरे husband का weight जो है न अपने आप ही बढ़ रहा था तो मुझे समझ नहीं आ रहा है कि यार मतलब diet तो वही है फिर कैसे बढ़ रहा है मुझे नहीं पता कि ये सब के case में होता है यानि लेकिन हाब मेरे case में आसा हुआ था कि जब मैं प्रेगनेंट थी तो उस टाइम में मेरे husband का weight automatically ही थोड़ा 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 जब भी वह नापते थे तो बढ़ आप था बढ़ जाता था बढ़ जाता था जिनरली उतना उनका weight गया भी नहीं था लेकिन उस टाइम में पता नहीं उनका weight कैसे बढ़ रहा था तो यह point मेरे case में तो सही हुआ था कि हाँ daddy जो हुए baby के उनका weight बढ़ रहा था और जब में baby girl कैरी कर रही थी तो उसके बाद next point है dream of mango कहते हैं कि अगर आप pregnancy के दौरान अगर आप सपने में आम देखते हैं तो उस case में कहते हैं कि आप baby boy कैरी कर रहे हैं मेरे case में तो आप जो सपने में आम नहीं देखी थी आप पता नहीं जो जो boy कैरी करते हैं वह सच में देखते हैं लेकिन मेरे case में यह था मैंने कोई आम नहीं देखा था इपने कोई सपने में और अब लेगे काद आता है round face मतलब कि वही क्यूंकि आप weight gain करते हैं बहुत जादे, आप all over by body या weight gain करते हैं, जब आप baby girl carry करते हैं तो आपका face आपको round लगेगा ठोड़ा और जब आप baby boy carry करते हैं तो आपके face में कोई changes नहीं लगेगा आपको जैसे पहले face ता वैसे ही similar face लगेगा फिर उसके बाद अगर आप boy carry कर रहे हैं तो आपकी जो personality होती है वो भी धीरे-धीरे करके male की तरह हो जाएगी मतलब क्यूंकि हमारे अंदर जो male hormones होता है वो ज़ादा develop होने लगता है अगर हम baby boy carry करते हैं तो हमारे personality में changes आते हैं हमें वो सब चीज करना अच्छा होगा हो जो जाजनासवरन跟大家 अगर दो आपको घर पे रहना अच्छा लगा अगर भी कर रहने अगर बाद में आपको उतना पसंद नहीं आएग्ग का उस टाम बड़ना में और इसको 52 के लिए किस तरह लाद में तरह किस तरह बहुत में तरह कि अगर में शोते हो तो सो केंगें, अगर से लाद मुझे नहीं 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 पता कि मैं मतलब जब कंसीव की थी तो मुझे क्या लगता था या क्या कमफर्ट लगता था मैं अकसर राइट साइड में ही हो कर सोती थी पिर उसके बाद आता है है हैंड और पाम जो है आपके ड्राय होने लगेंगे मतलब आपको लोशन वग्यारा की बहुत ज़रोत होगी लगेगा ना कि इसकिन उखड रहा ऐसा ऐसा फील होता है तो वह भी कहा जाता है कि जब आप बेबी गर्ल कैरी कर रहे होते हो तो आपका ड्रायनेस होता है मतलब कि मेरे स्किन वग्यारा जो है पैर के उखडने लगे मेरे केस में यहा था एकचली मेरे पैर और मेरे हात वगारा बहुत ड्राय होने लगे थे स्किन उखडते लेगे तो यह भी मेरे केस में हुआ था मेरा स्किन काफी ड्राय हो गया था फिर इसके बा Meter करते हैं कि जो आपकी ना भी होती है उसका भी शेप चेंज होता है जैसे आपका baby bump जब बढ़ता है तो उसमें भी काफी changes आते हैं आपका जो नाभी है वो आप देखोगे normal तो एक या तो smiley रहेगा या तो sad face नीचे की तरफ रहेगा तो कहते हैं कि जब वो smiley है ऐसे उपर की तरफ दिख रहा है तो उसकेस में कहते हैं कि baby girl होगी लेकिन ये सिम्टम मेरे केस में नहीं हुआ था मेरे केस में मेरी नावल बाहर की तरफ ही ती और even smiley जा रहा था मैं दो बिंदी लगा कर के वो देखी भी थी वो smiley अच्छा से आ रहा था तो मेरे केस में ये true नहीं हुआ था नेक्स्ट है frequent urination ये भी कहा जाता है कि अगर बेबी बॉय करते हो तो आपको urination बहुत फ्रीक्वेंटली लगती है आपको बार बात्रूम जाना पड़ता है लेकिन मैं जब गर्ल केरी करी तो मेरे केस में मुझे ऐसा नहीं लगता था कि मैं बहुत जादा बात्रूम जाती है कि आपकी urination की frequency अगर बहुत सादा बढ़ गई या बार बार जा रहे हो तो उसकेस में कहते है कि शायद आप बेबी बॉय करी कर रहे हैं इन्सॉम्निया ये मुझे लगता है कि हाँ सही है आप जब बेबी बॉय करते हो तो आपको नीन नहीं आती है रात रात बर आप ज मैं बहुत सोती घञ जब मेरी बेबी होने वाली थी त sentiments MOM है रहे हैं इसको कर रहे हैं तो ये वहुत बहुत दिर तक आराहम से रहती ति है लिख आपकीर के नी जाए रहे है और लुंट अपण एनक को में पले कर वे हम उप परक के जाए्मलिय कर ये अपकीर जाग जाग जाता है तो चैहते हैं किया बेभी बॉइ और रहता है तो अगर वो कुछ नहीं होता है नॉर्बल्स नहीं करें ताई मेरे केस में यह बी कोई बबल्स कुछ नहीं हुए थे मैं बेकिंग सोडा में अराम से अपना जब यूरीन डाली थी तो वह नॉर्मल ही था इस्टेबल था कोई बबल्स नहीं था उसमें उसके बाद कहते हैं कि अगर आपकी डिलिवरी में डिले हो रही है मतलग कि जब आपका डेट दिया गया तो मुझे मेरे केस में ये नहीं हुआ था लेकिन जेनरली कहते हैं कि अगर आपकी डिलिवरी में डिले हो रही है आपका जो अक्चुल डियू डेट है उसे एक्सेंड हो गया है लेकिन अभी तक आपको पेन या फिर आपका वाटर ब्रेक नहीं हुआ है तो उसकेस में लेबर पैन का जो डियूरेशन होता है और बेबळ जगान की वे येच सुझारली के लेबर पैन का जो अटाड़ा जया हो मेरी मेरी काचैन मेरी 13 गंटे की लेबर पैन रही थे उसके बाद थे हंगरी आप जब बेवी गर्ल की तो आपको बहुत भूक लगती यंए आपको आपको भूख लग जाएगी आप मतलब बहुत खाते हो शायद इस वज़े से पूरे बॉड़ी में वेट भी बढ़ जाता है लेकिन आप बेबी गल के टाइम में भूख आपको बहुत लगती है वही अगर बेबी बॉख आपको बहुत लगती हो तो आपको उतनी भूख नह अगर आपको बहुत लगए अगर और कारी तो आप बहुत यह सावच जाएगा कर लोगा तो आपको फस्यों होना। यह मेरे केस में सही हुआ थायर मैं काफी तार मैं काश्या चारी बाद मुझा लगता थायर तोसवे पहसी बबढ़ है का प्र दिन अगर शेटको त्स था को we eerste चलब नुको अनुग हिए टो doc土 को मुझे अचलि और मेरी हम्लों को on a watch लाकिन हमारी बेभी करल ही थृम मतलब इसपे तो dependsdd नहीं हुआ था कि ह doubts अचलि उपनде मेरी हम लोग दोनों को लगता था कि टेह लोग हमारी बेभी करल फिर उसके बाद लेक स्वेलिंग, लेक स्वेलिंग अचली मेरा हुआ था, मेरा काफी लेक स्वेल कर जाता था, वो फूल जाता था, आपको नॉर्मल से जादा दिखाई देगा, वो आप मेरे वीडियो में भी देख सकते हैं, मैंने अपने लेक का भी पिक डाला है उसमें, म आपकी जो नोज होती है, वो स्वेल कर जाती है, वो बड़ी दिखेगी, मेरे केस में भी यह हुआ था, एवन जब मैं बेबी गर्ल कर रही थी, तो मेरी नाग काफी मुझे बड़ी लगने लगी थी, कहते हैं कि वैसा अगर होता है, तो आप बेबी बॉय कर रहे होते हो, लेकिन मेरे केस में असा नहीं हुआ था, मैं बेबी बॉय नहीं करी करी थी, मैं बेबी गर्ल करी करी थी, बट स्टल मेरी नोज जो है, मुझे बड़ी लग रही थी, बेबी पोजिशन कहते हैं कि पॉस्टेरियर के केस में, अगर आपका बेबी का पोजिशन जो है, वो प पॉस्टेरियर बेबी जो होता है वो जिनरली बेबी बॉइ होता है लेकिन मेरे केस में वैसा नहीं हुआ मेरी बेबी पॉस्टेरियर ही थी लेकिन मुझे गल हुई कहते हैं कि कभी भी अगर प्लंग से उतर रही है या धिर आप घर के पी है तो आप अपना पहले राइट पैर बढँ भॉए है तू आप पहले आप युटेर बढ़ारे या हुआ जिबेबी बैसार नहीं करते हैं बस नॉर्मल था ये भी सिम्टम मुझे दिखा था इसलिए मैं आपको बता दी आप अपनी टाइम में नोटिस कीजिए उम्मीद करती हूँ आप आपको ये मज़ा आया होगा आप अपको अपनी प्रेगनसी में देखिए टेस्ट कीजिए गेस कीजिए कि क्या है क्या नहीं ह हुना है वो तो वो गौड जो भी दे दे वो उनके ऊपर है बट इस्टिल ये फन है मजा आता है ये देखने में आप भी देखिए मुझे कमेंट करके बताईए कि आपके कितने सिम्टम्स मैच कर रहे हैं अगर आपके बेबी आलरी हो चुके हैं तो आपको कौन-कौन से सि स्टे हल्दी, स्टे सेथ